यार क्या जिद्दी बाल है मेरे। So hello everyone, summer start हो चुकी है। सभी का मन करता है कट स्लीव विदाउट स्लीव्स कपड़े पहनने का, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स क्या आती है गर्ल्स के साथ कि यार वैक्सिंग नहीं कराया, बहुत बुरा लगेगा। और वैक्सिंग कराना है तो पहले पार्लर जाओ फिर वैक्सिंग कराओ, या फिर घर पे भी बहुत से तरीके हैं वैक्सिंग करने के। वो है कि आप कोई भी waxstrips को यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में बहुत सारी waxstrips अवेलेबल है। एंड ऐसे ही मैंने भी इमरजेंसी के लिए ये मंगवाई है बॉम्बेज़ की waxing strips, और ये मैंने स्मिटन से ओनली वन ट्रायल में मंगवाया है, क्योंकि इससे पहले मैंने जो है veet की जो स्ट्रिप्स होती हैं उसको यूज़ किया हुआ है, तो वो तो बहुत ही अच्छी थी, बट मुझे नहीं पता कि ये कैसी होगी। तो चलो आज इसका ट्रायल भी हो जाएगा एंड review भी हो जाएगा आप लोगों के सामने। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं, लेकिन सबसे पहले आप इस प्रोडक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन जान लीजिए। सो गाइस, तो ये है BOMBAE की रेडी सेट wax strips, और ये इसके अंदर आपको फोर स्ट्रिप्स मिल जाती हैं, जैसे कि इसके फ्रंट साइड में मेंशन है। एंड इसके जो एक की इंग्रेडिएंट है वो है Shea butter, एंड इसके अंदर रोज़ की फ्रेगनेंस डाली गई है। एंड ये ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है, क्योंकि यहाँ मेंशन है कि ड्राई स्किन वाले इसे यूज़ करें। यहाँ नीचे दिया गया है नेचुरल रोज़ एरोमा इसके अंदर डाला गया है, पैराबन नहीं है, सल्फेट नहीं है, तो ये हार्म नहीं करेगा किसी तरह से। प्राइस की बात करें तो नाइन्टी नाइन रुपीज़ का यहाँ आउटर साइड में प्राइस दिया गया है। एंड यहाँ इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं, इसके अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, और साथ ही यहाँ पर थ्री स्टेप दिए गए हैं किस तरह से आपको इसे यूज़ करना है। और जो स्ट्रिप्स हैं वो आपस में चिपकी हुई हैं, तो उन्हें दोनों को अलग कर लेना है और वन बाय वन उसको यूज़ करना है। उसके बाद इसके अंदर क्या है देखते हैं। तो चलिए, इसके अंदर दिया गया एक पाउच जिसके अंदर मिल जाता है ये एक वाइप जो कि आपको वैक्स करने के बाद यूज़ करना है, और उसके बाद मिल जाती है ये दो स्ट्रिप, और इसको आपको फोर टाइम मतलब फोर यूज़ करनी है, दोनों आपस में अटैच्ड है। तो गाइस, तो देख लीजिए, वैसे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़्यादा इतने हेयर्स है नहीं मेरे को, लेकिन आ, मैंने वैक्सिंग कराया था जो पार्लर से जाके, तो वन एंड हाफ मंथ हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत ग्रोथ है। तो अभी मुझे ये देखना है कि ये हेयर्स जो है निकलते हैं या नहीं निकलते इस waxing स्ट्रिप से, क्योंकि नॉर्मल हम वैक्स कराते हैं तो ये हेयर्स बिल्कुल अच्छे से निकल जाते हैं। अब ये waxing स्ट्रिप काम करेगी या नहीं करेगी। तो फटाफट से सबसे पहले मैं ये जो अभी समर्स है ना, स्वेटिंग होती है, तो सबसे पहले आपको इसको ड्राई करना है अच्छे से। तो ड्राई करने के लिए मैं टैल्कम यूज़ कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा स्टिकी है।
मुझे पेन बहुत होता है। चलो या निकल गए, दिख रहे हैं आपको, थोड़े से ही बाल थे, निकल तो गए हैं। लेकिन अच्छे से नहीं निकले हैं, बहुत अच्छे से नहीं निकले। वैक्स जो वीट के स्ट्रिप हम लगाते हैं ना, उसमें तो एक ही बारी में सारे बाल यूँ इतने अच्छे से निकल जाते हैं ना, बहुत ही अच्छे से। आउच। यार ये रीयूजेबल भी नहीं है, जहाँ से मैंने एक बार यूज़ कर लिया है वहाँ से दोबारा नहीं लग रहा ये। तो अभी छोटे छोटे बहुत से बाल रह गए हैं, शायद आपको यहाँ से विजिबल नहीं हो रहे होंगे फ़ोन में तो, लेकिन मुझे यहाँ से क्लियरली डिफाइन दिख रहे हैं, यहाँ से आपको दिख रहे होंगे मुझे भी। वैक्स की स्ट्रिप होती है ना, वो रीयूज़ हो जाती है, लेकिन ये नहीं हो रही। सच्ची बताऊँ ना, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा। यस, अब निकल गए सारे बाल, अब दिख रहे होंगे आपको, बिल्कुल अब निकल गए हैं। एक तो अभी बच गए यार, क्या जिद्दी बाल है मेरे। या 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 हो चुकी है वैक्स। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर अब दूसरी साइड भी कर लेती हूँ फटाफट से। तो अच्छे से क्लीन हो चुकी है अब, लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद। तो अंडर आर्म्स अंडर आर्म्स में ये दो स्ट्रिप्स यूज़ हो चुकी हैं। अगर हम कहें कि आपको पूरी आर्म्स करनी है तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा वर्थ इट नहीं रहेगा, आउट ऑफ बजट हो जाएगी अगर आप ये वाली स्ट्रिप्स यूज़ करते हैं। लेकिन वीट वाली इससे ज़्यादा बेस्ट है, लेकिन निकाल रही है ये बार, लेकिन थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ती है। एंड इसके साथ ये वेट वाइप भी मिला है, तो चलिए इसके अंदर देखते हैं वेट है या ड्राई है, मुझे नहीं पता अभी तो, क्योंकि मैं खुद इसे फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ भाई। तो ड्राई है, इसको गीला करना पड़ेगा, मैं गीला कर। सो गाइस, तो इसके साथ ये दिया गया था जो ड्राई वाइप्स, इसको अब पानी से गीला कर लिया है मैंने अभी। तो यहाँ से अच्छे से क्लीन कर लेते हैं हम, जहाँ भी हमने वैक्सिंग किया वहाँ पे अच्छे से क्लीन कर लेना है। और एक और बात बताऊँ, इसके अंदर से बहुत अच्छी फ्रेगनेंस आ रही है, लेकिन स्ट्रिप्स के अंदर से बिल्कुल भी कोई फ्रेगनेंस नहीं आ रही थी, इसके अंदर से फ्रेगनेंस आ रही है। और एक ही वाइप दिया गया है इसके साथ, चार ही स्ट्रिप हैं, इसके साथ क्या ही दिया जाएगा। एंड अभी मैंने एक स्ट्रिप जो है रख ली है, वो मेरे सेकंड टाइम के लिए काम आएगी। और इसके जो वाइप है ना, मुझे इसके अंदर ना थोड़ा ऑयली ऑयलीनेस सा लग रहा है, बिल्कुल जैसे ऑयल डाला गया हो इसके अंदर, बस चिपचिपाहट सी हो गई है। शायद मुझे इसे गीला नहीं करना था, क्योंकि मैं खुद पहली बार यूज़ कर रही हूँ, <laughs> मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद मुझे इसे गीला नहीं करना था, लेकिन ये ड्राई तो फिर क्लीन ना होता, चिपचिपाहट रहती। एंड इसके अंदर कुछ ऑयल डाला गया आई थिंक। और अगर मैं इसकी रिकमेंडेशन की बात करूँ तो मैं इसे बहुत ज़्यादा हाईली रिकमेंड नहीं करती हूँ, क्योंकि ये क्योंकि ये veet strips होती है ना, उसके कंपैरिजन थोड़ा सा कॉस्टली हो सकता है और बहुत बहुत ज़्यादा रीयूज़ भी नहीं होती हैं इसकी स्ट्रिप, तो मुझे लगता है कि ये बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है। ठीक ठीक है, आप ट्राई कर सकते हो एक बार, हो सकता है आपकी जो हेयर्स हैं उनकी ग्रोथ या उनका टेक्सचर अलग हो तो ये एक ही बारी में रिमूव हो जाए, बट मेरे हेयर्स तो इसने एक ही बारी में रिमूव नहीं किए, तीन चार बार मुझे लगाना पड़ा उसके बाद रिमूव है। सो, ये था मेरा होनेस्ट review. I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and thank you for watching. Bye bye.